मामी, मेरे लिए चॉकलेट बार खड़ी दो अ, कैसा शोर है? अभी तो दो फरके के बल दो बज़े हैं एक मिनिट रुको, क्या आज 31 अप्टुबर है? इसका मतलब है कि सिस्टर जेन पर खौफनाक हैलोविन प्रैंक का समय शुरू होने वाला है पहली शरारत एक गेन और एक सफेज चादर की होगी दरावना चेरा नहीं भूलना है बू, यह कैसा चल रहा है? डर लग रहा है? तो चलो आगे चलते हैं, हमें बहुत ही शान्द रहना होगा बू, यह देखो मेरी बहन गहरी नीन में सो रही है तुम उसके सिर के ठीक उपर एक धूत लटका सकते हैं ताकि जब वो अपनी आखे खोले, तो वो सबसे पहले इसे देखे इसके बाद वो अपने हाथों पर ध्यान देगी और उस पर खौफनाग दस्ताने पहने होंगे वो उटकर मुझे ढूरना चाहेगी लेकिन अगर उसके पैरों के नीचे गोल कैंडी है तो वो दूर नहीं जा पाएगी और अगला सबसे अच्छा है एक प्लेट पर हरा स्लाइम वो इस पर मुझे बल गिर जाएगी यह बहुत ही मज़ेदार होगा और अब फाइनल टच दर्वाजे पर इट की दिवार लगा देते है हाँ चलो देखते हैं और हसते है ओ कितनी अच्छी सुबह है अरे यह किस तरह का भूत है यह मैग भूत हूँ अरे यह तो सिर्ब दस्ताने है खेर जो भी हो बेन मैं तुम्हारे पास आ रही हू अरे मैं गिर रही हू मज़े असा किस नौर्ट नहीं था बस बहुत हो गया बेन अब मैं तुम्हें दिखाती हूँ मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ बेन अरे यह क्या है यह एक दरवाजा हुआ करता था ओ, सच में, तो यह एक सिर्फ बॉल पेपर है गुड मार्निंग चोटी बैन, तुम्हें हैपी हेलोवीन लगता है तुम खरा मूड में हो क्या अच्छा शू है, मैं अपनी आखी से नहीं हटा पा रही हमें नास्ते के लिए कुछ चाहिए, दूद, हमारे पास नास्ते के लिए सीरियल्स है बढ़िया है, लेकिन जैन अभी भी शो को इतना मगन होकर देख रही है कि मैं उसकी मदद नहीं कर सकता, तेकिन उस पर प्रैंक कर सकता हूँ हम अपनी प्लेट में सभी मीठे फ्लैक्स डालते है लेकिन मेरी बेहन के लिए मेरे पास कुछ और भी दिल्चस्प है गंदे कीडे अब हम सब कुछ एक खाली डब्बे में डाल देंगे और जेन के पास ले जाएंगे मुझे आसा है उसे ये नाष्टा पसंद आएगा खेर, अब उसे यद दे सकते है अरे सिस्टर, मैंने तुमारे लिए ये नाष्टे के लिए सब कुछ तयार कर दिया है यहां तुमारे लिए कब दूद और सीरियल है और मैं चमच के बारे में भी नहीं भूला हूँ ओ, तुम कितने अच्छे हो धैन्यवाद, मैं एक नया शो देख रही थी मैं इसे सुबा से देख रही हूँ और अपनी ध्यान नहीं हटा पा रही हूँ मैंने अभी तक नास्ता भी नहीं किया है और तुम जानते हो मुझे दूद के साथ सीरियल्स बहुत पसंद है ओ, इसकी गंत तो अद्बुध है आँ, स्वाद, आची, कितना गंता क्या तुम कीड़े दे दियो मुझे तुमने नास्ते में कीड़े खाए मेरे पास एक अच्छा एडिया है कि अपने भाई को कैसे प्रैंक किया जाए हम एक नकली टेबल बनाएंगे और काले टेबल क्लोट में चेहरे के लिए छेद करेंगे उपर मैं इस पर पॉपकॉर्ण डालूँगी और एक दरावना मेक अप करूँगी और अब हम उसे डरा सकते है वाओ पॉपकॉर्ण की पूरी बकेट कितना अच्छा है वाओ अब एक अच्छा वीडियो लगा कर इसे खाते है और शांदार समय बिताते है लेकिन यह कुछ संदीक लग रहा है लेकिन पॉपकॉर्ण स्वादिश लग रहा है अरे किसी मॉंस्टर ने मुझे काट लिया मैं एक पॉपकॉर्ण मॉंस्टर हूँ तु मेरा पॉपकॉर्ण नहीं खा सकते मुझे मत खाओ मेरे मन में नया शांदार आइडिया है प्रैंक के लिए हाली में एक नकली हाथ मेरे पास था और जैन हेलोविन के लिए अपनी कमरे को सजा रही है यह बहुत बड़ा मजाक होगा यदि मैं गल्ती से अपने हाथ में ड्रिल करता हूँ तो मुझे बस नकली हाथ लगाने की जरुवत है अब मैं अपनी बेहन की मदद के लिए जा रहा हूँ जैन तुम क्या कर रही हो लाओ मैं तुम्हारी मदद करता हूँ मैं बस अपनी सामान अपने साथ लाया हूँ मैं कुछी समय में यहाँ छेट कर देता हूँ आँ यह क्या हो गया अरे नहीं मेरा हाथ मैंने अपने हाथ में ड्रिल कर लिया ओ, नहीं, क्या ये वेन का हाथ है? ओ, ये नकली हाथ है? मैं मजाक नहीं कर रही हूँ, लेकिन मेरे पास एक बहतर आइडिया है अब मैं उसे आर्टिफेसल माइंड से प्रैंक करूँगी इसके लिए मुझे खूनी पटियों की जर्वत होगी और नकली खून की भी हम पटियों को डुबाते हैं, अब हम वीक के नीचे सब को छिपाते हैं और आप डराने जा सकते वेंजी ने चाको क्यों निकाला? अरे, रात में डरावनी फिल्म में देखना बुरा आइडिया है हागी क्या होगा? ओ, जेन, क्या तुम मेरे साथ फिल्म देखने आई हो? क्या तुमको चिप्स लाई हो? ओ, वाओ! अरे, मैं तुमारे बाल खीचूंगा, मुझे चिप्स दो अरे, यह क्या हो रहा है? जेन, तुम्हारा दिमाग दिखाए दे रहा है मुझे अपने भाई बेन पर एक शरारत के लिए नया आईडिया मिला है अब मैं कद्दू से एक दरावना चेहरा ताटने जा रही हूँ जो उसे पक्का डराएगी या आखे होंगी और आप, मूँ बढ़िया हमें अंदर एक मुमबती डालनी होगी और यह हो गया अब हमारे कद्दू के मॉंस्टर को बेन के बिस्तर के नीचे रखेंगे अंधीरे से यह चेरा और भी डरामना लगएगा लेकिन यह काफी नहीं है खोनी निशान छोड़ना जरूरी है जैसे कि एक मॉंस्टर अपने बिस्तर के नीचे छेब गया हो और अब हमें बेन के आने से पहले यहां से भागना होगा मैं अपने पैरों पर रंग लगा लेती हूँ और यहां अपना फूट प्रिंट छोड़ूंगी और भाई क्याने से पहले भाग जाती हूँ मेरा फेवरेट गाना बज़ रहा है हाँ और यह मेरा फेवरेट टाइम भी है ये अरे ये पैरों के निशान कैसे है और वे मेरे बिस्तर के नीचे क्यों है मुझे डर लग रहा है बिस्तर के नीचे कौन है अरे मेरे बिस्तर के नेजे मॉंस्टर है नमस्ते यहां आपके पार्सल है आप इसे ले सकते हैं धन्यवाद चलो अब देखते हैं कि उन्होंने मेरे बॉक्स में क्या रखा है ओ गुलाबी पोचा बढ़िया है यह निश्चित रुप से मुझे अपने फेवरिट घर से जालो को ग्लैमरस तरीके से हटाने में मदद करेंगे कितना विशाल मकड़ा है दर की मारे कहीं मेरे सारे बाल इन सफेदना हो जाए नहीं, यह कितना विशाल मकड़ा है वाह, मेरा वैक्यूम क्लिंट सारे मकरो को अपने अंदर खीच लेगा और मेरे लिए क्या है यह, रबर के तास्ताने अब मैं अपने सपनों के घर से कच्रा साफ कर दूंगी सबसे पहले, जाले बढ़िया, वाव, किम हाँ, मुझे पता है कि मैं वाव हूँ यह गुलावी कालिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन मुझे घर के अस्तर के लिए इसकी जर्वत है इसलिए मैं स्टेपलर पकड़ती हूँ और इस खोब सुरत नरम गुलावी कालिन के साथ घर को धकना शुरू करती हूँ मुझे यह रंग बहुत पसंद है खिड़कियों के बारे में भी नहीं भूलना है वाव, और यह दिल घर की छट पर अगुद लगेगा सभी को पता चलना चाहिए कि सुन्दर की मिहार हती है और अब मुझे बालों को थोड़ा ट्रीम करने की जर्वत है लेकिन मेरे नहीं घर के इसके लिए उसकी देखवाल की जर्वत है जो मैं हमेशा सुन्दर रहने के लिए अपनी करती हूँ और मेरा मुनायम घर तेयार है ओ, लगता वो घर सजा रही है मैं भी करूँगा और मुझे इसके लिए नीली प्रिंगस की जर्वत होगी आखिर मैं बच्पन से ही इन चिप्स को खाता आया हूँ और साथ ही इन डबो को जमा करता आया हूँ मुझे इस समय के लिए उनकी जर्वत थी और यहाँ मेरे फेवरेट नीले गमी रहेंगे लेकिन इतना ही नहीं है ओरियो, मुझे ये कुकिस बहुत पसंद है चलो, इसे छट पर चिपका दे वा, यह यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है और एक ज़ंडा तयार आउच, मिया, तुम वहाँ क्या कर रही हो ओ, मैं बलून फुला रही हूँ ये पीले बलून मेरे घर को सजाने के लिए एकदम सही है मुझे सभी बलून्स को फुलाना होगा ताकि एक घर के लिए काफी हो और यह, आखरी वाला ओ, मैं ठक गई हूँ ओ, मुझे आखों के सामें तारे नजर आ रहे है ओ, मिया, तुम कैसी हो मैं एकदम ठीक हूँ अब मैं अपने घर को सजाओंगी तो चलो, नीचे से शुरू करें और उपर जाए ये पीले बलून मुझे लंबे सौसिस की याद दिलाता है ये बहुत पानी लगेगा लग रहा है मेरा घर हवादार और रंगिन होगा और मेरा काम हो गया वाव, केले बहुत स्वादिस्ट है लेकर मुझे और चाहिए चलो, एक गठा खोद लिया और अंदर एक केला डाल दिया बढ़िया अब इसमें पानी डालेंगे और फिर थोड़ा इंजार करेंगे वाव, मैंने कितना सुन्दर पेड़ उगाया है और यहाँ मेरे फेवरेट केले है और यहाँ मुझे पक्का से अपने सन बेट के जर्वत होगी जिस पर मैं आराम कर सकते हूँ मैं अपने सिर को धाक लेते हूँ ताकि धूप न लगे ओ, केले, मुझे लगता है अगर मैं एक दो खालू तो पडोसी को कोई आपती नहीं होगी अरे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? नहीं, इधर मता ना अच्छा, ठीक है तो मुझे कुछ जल्दी से सोचना होगा कि मैं क्या कर सकता हूँ ओ, हाँ, मेरे पास एक कार है लेकिन मैं इसे कहा रोल कर सकता हूँ अब मैं एक विशाल रेसिंग स्लाइड बनाने जा रहा हूँ इसे यहाँ लगाया और इधर भी वाव, कितना अच्छा यहाँ कार को और यह, फूर वाव, कितनी तेजी से आ रहा है कितना अच्छा यह लड़के भी न, बस खैट, मेरे पास यहाँ कुछ और दिल्चस चीजे है यहाँ कुछ उपकरन और मेरे जूले की हिस्सो का एक छोटा सा सेट है मुझे बस इकठा करना है और मैं इसे कुछ ही समय में कर लूँगी बस इस तरह से वाव, मेरा गुलावी जूला तेयार हो गया और मैं अपने यूनिकोन के साथ यहाँ खेल सकती हो बहुत बढ़िया और यहाँ मेरा मेल बॉक्स एकदम सही रहेगा वाव, मुझे भी एक मेल बॉक्स चाहिए अकसर मेरे फैंस मुझे लेटर भेजते है मैं फूल को पेंट में डूँओ कर मेल बॉक्स पर फूल प्रिंट कर दूँगी कितना सुन्दर है वाव, फूल, मेरे पास एक अच्छा इडिया है मुझे भी मेल बॉक्स चाहिए हिप्पो बॉब से मिलो यह मेरे मेल की रक्षा करेगा सभी को हेलो, मैं पोश्ट मैं सैम हूँ और मैं तुमारी चिठिया लाया हूँ वाव, तुमारा मेल बॉक्स इतना अच्छा है मिस यहां तुमारा लेटर है ओ, गूड आप्टेनून मिस्टर दैन मैं तुमारे ले भी लेटर लेकर आया हूँ दर्ध हो रहा है मैं तुमारे ले कोई और मेल नहीं लाओंगा अपना मेल बॉक्स बदलो और यहां कौन रहता है? वाव, क्या खुबसूर्ती है मैं, ओ, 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 माफ करना मैंने यह जानबुच कर नहीं किया यहां जीब था यहां आपका लेटर है मेरी मिस यूनिवर्स धन्यवाद मुझे जाना है जल्दी मिलते है इस कार से मैं बोर हो गया हूँ हाँ, मैंने अभी तक घर के अंदर कुछ नहीं किया है मुझे जल्दी अपने सपनों का घर बनाना है ओ, यह यहां कितना खानी है मुझे यहां कुछ अच्छा चाहिए मैं दिवारों से शुरू करूँगा दिवारों पर नीला रंग एकदम से ही लगेगा अब मैं सब कुछ पेंट करूँगा हो, मुझे पेंटिंग बहुत पसंद है अब आगे क्या करूँ? ओ हाँ, बिलकुल, काली यह सौट पजल से एक असली लड़के के कमरे में शानदार दिखेंगे पर कुछ कमी है यहां मेरे खिलोनों की साथ एक दिवार होगी और वे यह रहे वा, अब मैं यहां सब कुछ लटका देता हूँ ताकि सभी जान जाए कि मैं कूल हूँ और मैं केवल कुछ खिलोनों की साथ खेलता हूँ यो और ब्लू मैन हर चीज की रक्षा करने के लिए और दिवारों पर मेरे कुछ पेंटिंग्स और क्रेस्टल्स कभी भी खराब नहीं लगेगा ओ, और मुझे इस टेबल की भी जर्वत होगी वाउ और इस पर रखने के लिए मेरे पास कुछ है या मेरे हैंस्टर के लिए गर मेरे छोटे हैंस्टर पीट से मिलो वो मेरे साथ रहेगा और यह बीन बैग मेरे लिए है अब सब कुछ तयार है अब आराम कर सकते है और मेरे चोटे दोस्त के साथ मजा कर सकते हैं वो मेरे गेम्स के लिए लखी होता है मुझे मेरे सपनों का घर मिल गया मैं बहुत खुश हो यह अगूत है मैं भी अपने कमड़े को महल की तरह सजाना चाहती हूं लेकिन पहले मैं अपना मैनिक्योर कर लेती हूं यह गुलाबी नाखुन किसी को भी दिवाना बना दे और यह दिवाने इतनी सफिद क्यों है ऐसे नहीं चलेगा तुरंट इसे तुरंट गुलाबी रंग से पेंट करना होगा चलो वाव कितना प्यारा है पूरे कमरे में दिल रॉ कर दिया वहाँ सुन्दर लग रहा है बिलकुल मेरी तरह वाव मेरा गुलाबी कमरा लेकिन फर्श खाली है अच्छा नहीं लग रहा है गुलाबी काली नख्चलन में है और यहाँ कुछ दिल और एक सुन्दर लाइट यहाँ अच्छी लगेगी बढ़िया मैं सभी के लिए प्यारे किसेज भेज रही हूँ और मेरे पास यहाँ क्या है यह सूपर लंबे हाग पैर वाला गुलावी जिराफ मेरी ओरिजनल पेंटिंग यहाँ पर बहुत अच्छा और यह टेबल यहाँ पर अच्छा है मेरे पास अपना सामान रखने के लिए कोई जागर नहीं है और यहाँ एक आइने के साथ एक अच्छी टेबल होगी ताकि मैं हर दिन सुन्दर दिख सकू ओ, मेकप को अपडेट करना जरूरी है मैं चमक रही हूँ मेरे बाल सबसे नरम है और एक अच्छा पॉफ्यूम सफलता की कुंजी है अब मैं बहुत अच्छी दिख रही हूँ ओ, मेरा कमरा तयार है यह सबसे सुन्दर है ओ, मैं तुम्हें इस गर के एक और सुन्दर चीट से मिलवाना लगभग भूल गई यह मेरी बिल्ली मार्टा है यह सब ही दिवारे मुझे दुखी करती है मुझे इसे तुरंट ठीक करना होगा और मेरे पास एक अच्छा आइडिया है पहले हम दिवारों को चमकदार और अधिक पॉजिटिव बनाने के लिए पीले रंग से रंग देते है मैं पेंट डालती हूँ और इसे रोलर से मिलाती हूँ मुझे दिवारों पर पेंट करना बहुत पसंद है अब मैं सूरस ड्रॉ करूंगी देखो यह कितना असान था और इसकी किरने इस तरह से वाव चलो तुम पर भी पेंट लगा देती हूँ और दिवाल पूरी तरह से तयार है लेकिन फर्स खाली है यहाँ पर बालू की जर्वत है मुझे सीबीज की बालू बहुत पसंद है यह बहुत नरम और गर्म है हाँ, थोड़ा और डाल देती हूँ बहुत बढ़िया और दिवारों पर कुछ पोस्टर्स की भी जर्वत है मेरे पास एक नाजुक फूल और एक कूल बतक है यहाँ और यहाँ वाव, और इस मेरे रैक वो देखो और मैं लगबग अपने फेवरिट दोस्ट के बारे में भूल गई एक ड़क सॉप्ट चॉइ यह सब कितना अच्छा लग रहा है मैं तुम्हें यहाँ रखूंगी और मुझी एक टेबल की भी जर्वत है यह छोटी कूर्सी बीचा आईए यह पीला इन्फिलेटेवल सरकल एकड़म सही है यह इतना अच्छा लग रहा है कि मेरा गिटार बजाने का मन हो रहा है हाँ, आपको यह कैसा लग रहा है मैं बाद में एक म्यूजिक कंसर्ट करूंगी लेकिन अभी के लिए यहाँ छट पर फूल सही होंगे और मेरे प्यार एपालतु जानवर की एक तस्वीर यह बहुत प्यारा है मैं उससे प्यार करती हूँ वैसे, रीची खुद कहा है रीची, मेरे पास आओ हेलो मेरे दोस्ट, चलो खेलते हैं तुम्हें खेलना पसंद है ना आओ, साथ में गाते है तुम किसीच का इंजार कर रहे हो मुझे भूख लगी है हमें जानना है तुम क्या चाहती हो मैं चाहती हो कि आप पहले रावन में मेरे लिए पास्ता बनाए पास्ता? मैंने पहले से कभी नहीं पकाया है लेकिन कर सकती हो दादी, जागो, बेबे को नूडल्स चाहिए नूडल्स? आसानी से मैंने उसके लिए कितनी बार नूडल्स बनाया है इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है सभी क्लासिक रेसिपी के अनुसार होगा ची, ओ, माफ करना यह आटे की वज़े से हुआ सब ठीक है ओ, फिर से माफ करना मैं सिर्फ अपनी नूडल्स बनाना चाहती हूँ आटे की बाद अंडे काउप्यो किया जाएगा मैं उसके साथ जगलिंग भी कर सकती हूँ आउच, रुको ओ, फिर से मुझे माफ कर दो मुझे लगता था कि मैं एक अच्छी जगलर हूँ खेर, जब आटा तयार हो गया है तो हम इसे छोटे बॉल्स में बाटना होगा और हर एक को एक निश्चित रंग में पेंट करना होगा इसके बाद एक विशेश मशीन की मदद से मैं आटा को नूडल्स में काटूंगी इसके लिए हमें बस इस मशीन में आटा को ध्यान से गुमाना होगा मेरी राय में ये बहुत अच्छा निकला और सबसे ज़रूरी बात ओरिजनल सभी के पास साधारन नूडल्स होगे और मेरी नूडल्स फूलो के रूप में होगे दादी आपका कैसा चल रहा है सब ठीक है मेरी पोती को हमेशा कैचप के साथ साधारन नूडल्स पसंद होते हैं तो मैं क्यों नहीं उसके लिए वही बनाओ या संदूश जनक और स्वादिस दोनों होगा वेंस जी तुम क्या कर रही हो ठीक मुझे तुम्हारी मदद चाहिए मैं नीचाती कि मेरे नूडल्स साधारन दिखे वो मेरे लिए बहुत जादा रंगिन है इसमें थोड़ा काला डाई मिलाते हैं इसकी बात ही अलग होगी मैं इसमें कैचप भी मिलाऊंगी या खून की जगा होगा वैसे इसके लावा मैं गमी आखे डालूँगी ताकि वे जादा खुबसरफ होंगे बेबी क्या तुम इसे चटने और वेनर चुनने के लिए तयार हो पता नहीं मैं कहां से शुरू करूँ शायद पहले मैं दादी के बनाए नूडल्स को ट्राइ करूँगी मुझे ये तब से पसंद जब मैं छोटी थी मुझे लगता इस बार भी इतना ही स्वादिश होगा जैसा मैंने सोचा था अद्भुत स्वाद इसके बाद इनीट के नूडल्स को चखोंगी ये बेशक बहुती सुन्दर और बहुत प्यारा बना है ये असली आर्ट है मैं तुसे खाना भी नहीं चाहती एनीट ने अलग से पास्ता भी रखा है ओ हाँ ये बिलकुल पिशाच के नू के ले दाथ की तरह है क्या आपको ऐसा नहीं लगता ये पका हुआ नहीं है सूखा है इसे ऐसे खाना अच्छा नहीं है ये नीट मुझे माफ करना लेकिन मेरे दाथ लगबग तूट गया थे इसलिए भी तुम्हारे फूल को नहीं खाऊंगी और यह क्या है गमी आइस मैं इसे खाना चाहती हूँ वाव मुझे ये बहुत पसंद है वेंस जी तुम्हें कैसे पता चला कि गमी कैंडी जूडल्स के साथ अच्छे से जाता है इसके स्वाद का कोई जवाब नहीं मैं इस स्वादिश नूडल्स को पूरा खक्म कर दूँगी मैंने प्लेट पर सौस की एक बुन भी नहीं छोड़ी है मुझे लगता है कि विनर्स पर्स्ट है सबसे अच्छे नूडल्स वेंस जे ने बनाए है वाव यह सही नहीं है मैंने भी कोशिश की थी वेंस जे से दूर रखो एक बुजूर महिला को डराना बंद करो बेबी तुम्हे इस बार क्या चाहिए हाँ मुझे एक कॉक्टेल चाहिए क्या बनाएंगे आसानी से तुम्हारे लिए कुछ भी करूंगी बेटा अब इसमें अंदर एक सेक्रेट सामगरी डालूँगी जो स्प्राइट को सही रंग देगा यह हरा हो जाएगा फिंग इनीड के पास जाकर मेरे लिए क्रीम लाओ यह कैसा सैतान का हाथ है दूर हटो दादी मेरे असिस्टेंट को नाराज मत करो फिंकेबल ओही कर रहा है जो मैंने उसे कहा है मुझे कॉक्टिल पर डालने के लिए क्रीम की जर्वत है और उपर से गमी आइस भी डालना है मैं मानती हूँ गमी आइस मेरी फेबरेट कैंडी है यह अच्छा दिख रहा है और स्वाधिस्ट भी है और थोड़ा लाल सिरब भी बुरा नहीं होगा मैं किस चिसका इंजार कर रही हूँ मुझे भी अपना कॉक्टिल बनाना शुरू करना चाहिए यह निश्चित रूप से गमी कैंडी के साथ शुरू करने लायक है सबसे पहले उन्हें रंग के हिसाफ से छाटना होगा हो गया अब उन्हें एक लंबे ग्लास में लेयर्स में बिछाना होगा जरा देखो यह कितना सुन्दर है एक हेयर ड्रायर के साथ इन गमीस को पिगलाने की जर्वत है ताकि वे एक गाड़े गोल में बदल जाए और फाइनल टाच विप क्रीम है इससे ड्रिंक सर्व करने में सुन्दर लगता है और एक छोटा गमी भी शानदार होगा वाव लड़कियों तुमने सुन्दर और स्वाधिश कॉक्टेल बनाये है लेकिन तुमने मेरी पोती के स्वास्त के बारे में बिल्कुल नहीं सोचा मैं एक कॉक्टेल बनाऊंगी जो एक दम पॉष्टिक होगा इसमें बहुत तरह की सबजियां सामिल होंगी जिनने मैं इस ब्लेंडर में भर दूँँगी और जितना अधिक उतना अच्छा और मैं इसे पूरा भर दूँँगी और अब केबर ब्लेंडर में सबजियों को पीछना बचा है और कॉक्टेल तयार है और इसकी महत कैसी है भयानक मेरी तवियत खराब हो रही क्या पक्का है मैं कहीं भागना चाहती हूँ कुछ भी लेकिन मेरी पोती अपने स्वास्त के लिए मेरी चिन्ता की सराहना करेगी यह विनर चुनने का समय है देखने में तो सभी कॉक्टेल बहुत अच्छे है दादी का कॉक्टेल सबसे साधरन दिख रहा है मुझे इस गंदी टेहनी के चिन्ता है आसा है कॉक्टेल अच्छा होगा यह घिनोना है दादी इसे पीना असंभव है अब इनीट के कॉक्टेल की बारी है यह बहुत स्वादिश लग रहा है और मुझे विप क्रिम बहुत पसंद है और यहां यह बहुत सारे है इस तरह के कॉक्टेल को पीना नहीं चाहिए बलकि चम्मत से खाना चाहिए और हम स्वादिश विप क्रिम का एक ग्राम भी नहीं छोड़ सकते क्रिम खत्म हो क्या है और एक ट्यूब लेती हूँ अजी, कॉक्टेल इतना गाढ़ा क्यों है इसे पीना असंबब है और मैं ऐसे कॉक्टेल को जीत कैसे दे सकती हूँ जिसे मैंने चखा भी नहीं यह अच्छा नहीं है वेंस दे, तभी आशा तुम पर है मैं इसे तुरंट पीऊंगी हम, आखिरकार, स्वादिस्ट मैं इस कॉक्टेल को हमेशा पीना पसंद करूँगी क्योंकि यह वास्तों में स्वादिस्ट है मैं रूप नहीं सकती हाँ वाओ, यह तो बहुत ही अच्छा है उपर से विप क्रीम और मीनर कौन है? जाहिर है, बैंस डे उसने बहुत अच्छा कॉक्टिल बनाया है मुबारखो इस राउन में हमें क्या बनाना है? दादी, यह बहुत आसान है मेरे लिए सलाद बनाओ मुझे कुछ हलका चाहिए ठीक है, सलाद ही सही या किया जाएगा बस कुछ मिनाट तुम्हें अपने जीवन का सबसे अच्छा सलाद मिलेगा मैंने तुम्हारे लिए सलाद की पतियों को उगाया है इसे सलाद का अधार बनाती हूँ फिर चीज और ब्रेट क्रम्स का इस्तेमाल किया जाएगा जाईर है, मुझे इस सलाद की रेसिपी पता है हमें रजदार चेरी टामाटर को नहीं बूलना चाहिए इससे सलाद स्वादिश और खुबसुरत दिखेंगे मेरा सब तयार है मुझे समझ आ गया कि सलाद को ना किवल स्वादिश बलकि सुन्दर भी कैसे बनाय जाए मैं फिर से फूलों की थीम पर लोटूंगी और सब्जियों से छोटी और प्यारे फूल बनाऊंगी मेरे पास इसके लिए मोल्ड भी है मुझे तो यहां आइडिया अच्छा लग रहा है क्योंकि एक असली गुलतस्ता जैसा दिख रहा है और एक स्वादि सलाद भी है फूल यह बोरिंग है सलाद में कुछ गहरा रंग चाहिए जैसे कि कम से कम थोड़ी बेजिल लेक्स मैं इस खोपरी से खोश हूँ इसलिए यह भी प्लेट पर होगा इस खोपरी पर मैं चीज और हैमचिप कादूंगी अब हमें पूरी चीज पर कैचप डालना है और दो आखे लगानी होगी इस तरह से खोपरी ज्यादा दिलचस्प लगने लगेगा कितना डरावना है अगर मैं इसे रात में देखूंगी तो डर के मारे नीचे गिर जाओंगी लेकिन यह मैं नहीं बलकि बेबी टाय करीगी ओरे स्वादिस सलाद वैस दे तुमने इस बार क्या बनाया है ओ कितना नरावना है मैंने ऐसा भयाना सलाद कभी नहीं देखा नई यह वैसा नहीं है जैसा इसे होना चाहिए मैं नहीं खा सकती चलो देखे कि दादी ने मुझे कैसे सर्प्राइस किया है उनका सलाद वास्ता में सीजर के समान है यह हुआ ना सलाद जिसे मैं हर समय खाने के लिए तयार हूँ मैं रुपना भी नहीं चाहती मैं जल से जल प्लेट खाली करना चाहती हूँ यह सलाद स्वादिश और हेल्दी दोनर है अब मैं बहुत मजबूत हो जाओंगी लेकिन इससे पहले मैं इनेट के फूलों को ट्राइ करूंगी छी यह सिर्फ सब्जिया है स्वादिश नहीं लेकिन मुझे दादी का सलाद पसंद आया बधायो दादी उधर देखो बेबी टास्क देने के लिए तयार है मुझे डोनट चाहिए तुम्हें डोनट मिलीगा मुझे भी यह पसंद है इसलिए मैं इसे बना सकती हूँ मैं कल्पना कर सकती हूँ कि डोनट कितनी बोरिंग होंगे ऐसा क्यों? और वैसे भी डोनट का स्वाज जरूरी होता है बेबी को केवल उसे देखना नहीं है और मैं फिर से कुछ रंगीन बनाऊंगी या कहूं तो मेरे प्रतेग डोनट का अपना रंग होगा आमतर पर लोग ऐसा पसंद करते हैं अववा क्या था? मेरे पास मत आओ बेकिंग से मेरा ध्यान मत अटाओ मेरे डोनट तैयार होने वाले है आधा काम हो गया या सजाने का समय है बेशक लाल स्ट्रॉबेरी सिरप के बिना काम कैसे चलेगा वो वास्ता में खून की तरह दिखता है लेकिन इतना ही नहीं है सफेद ग्लेज की मदद से मैं मकडी के जाल के रूप में पैटरन ड्रॉ करूँगी यह ऐसा है जैसे मानो मैंने इन डोनट को मकडी के जाले से बाहर निकाला हो थेंग इसे ले लो और मुझे नियूटेला चाहिए उसे लाओ शाबाश तुम्हारे बिना मैं इतने चमगादर नहीं बना पाती देखो यह कितना अच्छा है मैंने असली सुन्दर डोनट्स बनाए है ओ दिल्चस मैं डोनट्स को बहुत जादा नहीं सजाना चाहती उनके स्वात को और अच्छा बनाने के लिए मैं सिर्फ डोनट्स पर पाउडर चीनी छीड़कूंगी यह सबी को पसंद आता है तो मेरी पोती भी खुश होगी मेरे रंगीन डोनट्स भी तयार है यह बहुत सुन्दर है हम उनके साथ तस्वीरे भी ले सकते है यह अच्छा है लेकिन यह इतना ही नहीं है ऐसे डोनट्स के साथ रंगीन स्प्रिंकल्स अच्छे होते है हमें बस इसे खोलना है आँ आप मेरी पूरी जीब कैंडी में ढाकी हुई है लेकिन कोई बात नहीं यह बेबी के लिए विनर चुनने का समय है ओ, वेंस्डे ने फिर से कोछ अलग सा किया है यहां तक की चमगादर भी स्वादिश लग रहे है वाव, बुरा नहीं है लेकिन सचकों तो मुझे और अधिक की उमीद थी अब आगे दादी के डोनट्स को चखोंगी इससे पहले कि मैं उन्हें खाऊं मैं एक छोटा टावर बनाना चाहती हूँ इस तरह से यह बहुत अधिक सुविदा जनक होगा बढ़िया, साधारन डोनट्स है स्वादिस्ट है, लेकिन इसमें कुछ खास नहीं है आईए देखें कि इनिट ने मेरी ले क्या बनाया है उसके डोनट्स बहुती सुन्दर लग रहे है ऐसा मुझे पसंद है वाव, यह तो कमाल का है इनिट, यह स्पर्स्ट है, तुम्हारे डोनट्स सबसे अच्छे है